Hello friend, popular TV serial Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Main के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि चिन्मय की एंट्री के बाद हुई ईशा की भोसले हाउस में धमाकेदार एंट्री। तो वहीं ईशा की एंट्री से बौखलाई अक्का साहेब, जहां चिन्मय ने दिया ईशा का साथ। जी हां दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां चिन्मय राव साहेब को सबक सिखाने के लिए और उनसे बदला लेने के लिए अपनी ईशा काकू को अपने साथ भोसले निवास ले आता है, तो वहीं ईशा को भोसले हाउस के बाहर खड़ा देख के पूरा का पूरा परिवार शॉक्ड हो जाता है। जहां ईशा को देखकर अक्का साहेब के तो पैरों तले ज़मीन ही खिसक जाती है, तो वहीं गुस्से में बौखलाई अक्का साहेब ईशा से ये पूछते हुए नजर आने वाली हैं कि तेरी हिम्मत कैसे हुई इस घर में कदम रखने की, तुझे यहाँ पर किसने बुलाया। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ ईशा जैसे ही कुछ बोलने ही वाली होती है कि तभी चिन्मय बीच में बोल पड़ता है कि आई, आप शायद ये बात भूल रही हैं कि ईशा काकू इस परिवार का हिस्सा है और जितना हम सब का इस घर पर हक है उतना ही मेरी ईशा काकू का भी है, तो आप होती कौन हैं इनसे ये सवाल करने वाली। जहां अक्का साहिब इमोशनल कार्ड खेलते हुए नजर आने वाली हैं और ये कहते हुए नजर आने वाली है कि चीनू बाड़ा, ये औरत अपनी मर्जी से ये घर और ईशू, मेरे ईशू को छोड़ कर गई थी, तो फिर ये किस हक से इस घर में वापस ले आई है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां चिन्मय ज़ोर ज़ोर से हंसने लग जाएगा और कहते हुए नजर आने वाला है कि कितना अच्छा नाटक कर लेती हैं आप आई, इतना सब होने के बाद भी आपको शर्म नहीं आ रही झूठ बोलने में, जबकि सच्चाई तो आप भी जानती हैं कि आपने खुद ईशा काकू को इतना मजबूर किया कि आपने ईशान से उनको छीन लिया और फिर उनको घर से ज़बरदस्ती बाहर भी निकाला, और ईशान के प्यार में आप उससे इतना अंधी हो गई उसको पालने पोसने में कि आपने अपने सगे बेटे तक को भूल बैठी। आपका एक गलत फैसले ने कई सारी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है, लेकिन अब बस बहुत कर ली आप लोगों ने अपनी मनमानी, आप लोगों के पापों का घड़ा भर चुका है, अब आपको इसकी सज़ा तो मिल के ही रहेगी। तो वहीं दोस्तों चिन्मय जाएगा अक्का साहेब और राव साहेब के खिलाफ और दिलवाएगा अपनी ईशा काकू को इंसाफ और, और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।